बिसमिल्लाहरु रह्मारुराहिम, अस्राम्रेखु प्रिणाइथ क्लास, हम चप्टर वन कर रहे थे और आज हमारा है लेक्चर नमबर 26, जिसमें हमने पुर्णा है मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स, मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है, क्योंकि हमार एफर कि अन्मर्स की बात करें तो 5 का होता है, 1ischer 5 कぁ मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स का होगा, 7 अश्तर होगा, 3 ठीक है, तो, क्या होता है ? अगर हम इन दोनों को मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स से, क्या है , हमारा , 5 से कट जाता है, अंसर का हमारे पास滑थ है ? आगर इन दोनों को भी मंटिप्लाइब करें, तो हमरे पस क्या रहेगा, 3, 3 से कट आप लोजाएगा, 7, 7 से रहाएगा, 1, तो क्या जहर होता इसे, कि जब हम दो नम्बरों को, जो आपस में एक दुसरे के जर्बी माकूस हूं, दो नमबर जो अपस मेद इसा के मॉल्टीृर्टिकेटव इन्वारस हो उन्हें मॉल्टिपॉलाई करने से आंसर क्या आता है ? 1 आता है तो आपको पहले पता है जैसे मॉल्टिृूर्टिकेटव इंट्रिकिटे यहाँ वन है तो मैट्रिक्स में हम क्या करते हैं? मुल्टिप्लाइडिक्स और रिवारी यूनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनियुनि अगर हम A को B के साथ multiply करें और हमारा अंसर आजाए I I क्या होता है? हमारा unit matrix ठीक है? अगर हम दो matrix को multiply करें और उसका अंसर I आजाए I क्या है टू बाइटो की बाहन? 001 मैं इस दो matrix को multiply करने से अगर आजसर हमारा unit matrix आता है तो वो दोनों matrix एक दूसरे के multiplicative inverse होंगे दो matrix दो कालबों को अगर हम जर्ब दें और हमारा answer आजवाब है वहदानी कालब तो वो दोनों कालब क्या होंगे? एक दूसरे के जर्बी माकूस होंगे ठीक है बास समय जाई? कि अगर दो matrix है हमारे पास हम तोनों को multiply करें और answer हमारा identity matrix आए तो वो दोनों matrix क्या होंगी? एक दूसरे की multiplicative inverse ठीक है जैसे 5 को अगर 5 over 5 से multiply करने आज़सर कितना आता है तो 5 जो है 1 over 5 को क्या है? Multiplicative inverse इसका multiple inverse यह और इसका multiple inverse यह तों से हमारे पास क्या है था? तो नमबरों में जो 1 होता है matrices में क्या होता है हमारे पास identity matrix होता है तो मैं इसका आपको एक question करवाता हूं तो आपको यह उसी clear बजाएगा यह देखें Multiplicated inverse of a non-singular matrix तो यह हमेशा आपने जाद रहना है कि जब हम किसी चीज़ का inverse लेते हैं तो matrix क्या होने चाहिए non-singular non-singular कौन से होती है? जिसका determinant 0 ना हो जिसका determinant 0 ना हो क्या होते non-singular Let a and b be two non-singular square matrix of same order then a and b are set to be Multiplicated inverse of each other if a b is equal to b a is equal to i कि अब a को b के साथ multiply करें या b को a के साथ करें आंसर क्या है हमारा i आए तो a और b क्या होंगे Multiplicated inverse of each other वे एक दूसरे के क्या होंगे Multiplicated inverse होंगे The inverse of a is denoted by a inverse a inverse का किस तरह show के जाता है उसे a inverse उपर power क्या बन जाएगी minus 1 a के उपर अगर power minus 1 लगा दिजाए वो क्या बन जाता है a का inverse thus a inverse a inverse into a is equal to i होता है inverse of a matrix is possible किसी matrix का inverse तब possible होता है अगर matrix is singular sorry matrix is non-singular अगर matrix क्या हो non-singular हो तब भी उसका inverse मुंकिन है otherwise उसका inverse possible नहीं होता और यह मेर पॉइंट है inverse of identity matrix is identity matrix के identity matrix का inverse क्या होता है हमेशा identity matrix होता है गैर नादर कालिब का जर्बी माकूस उर्दुवाले से कहेंगे गैर नादर कालिब का जर्बी माकूस गैर नादर कालिब कौन सा होता है जिसका मकता जीरो ना हो ऐसा कालिब जिसका मकता जीरो हो नादर होता है गेर नादर कालिब का क्या है जर्बी माकूस हमें बालों करना है अगर दो गेर नादर कालिब A और B हम मरतबा मुरबई कालिब हूँ दो कंडिशन है इसके लिए दो शर्ते हैं एक दो क्या हूँ हम मरतबा हूँ दोनों का मरतबा क्या हो सेम हो और मुर्बी कालेब हूँ, स्कियर मैटसिस हूँ तो A और B दोनों एक दूसरे का जर्बी माकूस कहलाते हैं A और B अगर A B into B A is equal to B A is equal to I अगर A को B के साथ जर्ब दें या B को एक साथ जर्ब दें जवाब हमरा I आए, वहदानी कालेब आए तो A और B क्या होते हैं, एक दूसरे के जर्बी माकूस होते हैं अगर कालेब A का जर्बी माकूस A इन्वर्स से जहर किया जाए बतलब B को क्या कहा रहा है, A इन्वर्स A का जर्बी माकूस किसी से शोकिया जाता है, A इन्वर्स से तो हम इसे इस तरह भी ले सकते हैं अगर A को A के इनवर्स से जर्ब दी जाए या A के इनवर्स को A के साथ जर्ब दी जाए तो हमारे जवाब क्या है? क्या आता है? वहदानी कालिब आता है आई जवाब आता है कालिब A का जर्बी माकूस A इनवर्स एक पावर किया है माइनस वन यहां शोर नहीं हो रहा कलियर एक पावर माइनस वन होते जासा कि यहां लिखा हुआ है कालब एक अज़र में को से इंवर्स मालूम करना मुम्किन होगा अगर एक या एक गहर नादर कालब हो यहां हमने बताना है कालबों के जोड़ों में से इसाबिक कीजिए कि हर एक कालब दूसरे कालब का जर्बी माकूस है या नहीं है अब हमने बताना कि ए और बी जो है एक उसे के जर्बी माकूस है या नहीं है तो इसके लविए आपको बता चुका हूँ कि हमारे पास अगर दो मैटलिसमों ए और बी हो उन दोनों को जर्ब देने से जवाब हमारा आई आ जाए तो वो क्या होते है इस दुसरे के जर्बी म अब हम इसे नाम दे सके हमारे लिए आसानी हो बुक में ए और बी लिखा हूँ हमें साथ लिए लेट मतलब हम फर्ज कर रहे हैं इसे ए का नाम देकर इसे बी का नाम देकर अब हमने क्या करेंगे मल्टिप्लाइब करेंगे नाव ए बी ए बी क्या आगा हमारा पास मल्टिप्लाइब करना है जो हम पहले कर चुके हैं शुरू में ए ए में हमारा पास आएगा थ्री फाइब फोर सेवन क्लिप्लाइब करेंगे मॉल्टिप्लाइब करना है वही स्यावर्न फर्स डो लेंगे इसे से फास्ट कॉल्म लेंगे तरी को सब्सान है 3 multiplied by 7 घर्म्यान में plus 5 को multiply करना है मानस के 4 से फिर first column से multiply कर लिया अब second column की बारी है first row को second column साथ multiply करेंगे 3 को किस्ट मैंडिप्लाइब करना है minus 5 से gap देकर 3 multiplied by minus 5 plus next second time को second से 5 को किस्ट मैंडिप्लाइब करना है 3 से 5 multiplied by 3 next first row को multiply कर चुके दोनों columns के साथ अब second row लेंगे इसे first column के साथ multiply करेंगे 4 को किस्ट मैंडिप्लाइब करना है 7 से 4 multiplied by 7 plus 7 को minus 4 के साथ next इसे first column से कर लिया multiply अब second row को किस्ट मैंडिप्लाइब करना है second column के साथ 4 को minus 5 के साथ 4 multiplied by minus 5 plus 7 को 3 के साथ 7 multiplied by 3 अब इस आप simplified कर लेंगे क्या बनेगा 7, 3 ज़र 21 plus ये plus minus 5, 4, 20 minus 20 नीचे 7, 4, 28 7, 4, 28 ये plus ज़र ये minus है plus minus 7, 4, 0 फिर वही 28 नेक्स नहाँ देखें तो 3, 5, 0, 15 लेकर ये 3 plus के है 5 minus के है plus minus minus ये minus का 15 बनेगा plus ये दोनों plus के है plus plus रहेगा 5, 3, 0, 15 4, 5, 0, 20 4, 5, 0, 20 लेकर ये 5 minus के है 4 plus के है plus minus minus ये तना मनेगा minus का 20 plus 7, 3, 0, 21 7, 3, 0, 21 अभी से ये आप करेंगे simplify 21 minus 20 1 28 minus 28 0 minus 28 plus 15 0 minus 20 plus 21 21 minus 21 तो हमारा आसर किसके बाद पर आया I के आसर किसके बाद आया प्रोडाक्ट किसके बाद पर आया है I के लिहाज़ा A और B लिके आए तो से के मल्टिप्लिकेटर इन्वर्स हैं तो एड़ प्रोड़ ये लिखेंगे उद्वारा ये ब्लैक बाद लिखेंगे चुके A B is equal to I लहाज़ा A और B एक दुसरे के जर्बी माकूस हैं और इंग्ले शाल ये लिखेंगे As A B is equal to I So A and B are मल्टिप्लिकेटर इन्वर्स of इच अदर तो ये आपका question 5 का first part है जो मैंने आपको complete करवा दिया है इसी का second part है वो आप home work ले करेंगे Second part आपका home work है वो भी same, बिल्को same procedure के साथ है उसमें कोई भी changes नहीं है Just values change है वो आप खुद रसाल कर लेंगे Allah आफेस